नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे निफ्टी की, क्योंकि अभी फिलहाल निफ्टी ने अपना एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर दिया है और क्या इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट के ब्रेक होने के बाद निफ्टी में एक बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी या फिर से दोस्तों यहां से दोबारा से एक बाउंस बैक देखने को मिल जाएगा, जो कि पहले से होता हुआ जा रहा है। क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ था, क्योंकि बार बार मार्केट सपोर्ट ब्रेक कर रहा था और उसके बाद मार्केट का एक नया बाउंस बैक देखने को मिल रहा था। तो हम क्या करेंगे, आज पूरी तरीके से एनालिसिस करेंगे और जो भी सिखाएंगे वो सिखाएंगे आपको टेक्निकल चार्ट पे, जिससे आपको समझने में काफी आसानी रहे। तो वीडियो काफी एजुकेशनल है, इसको शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो मैं आपका ज्यादा समय नहीं खराब करूंगा, पहले लेके जाऊंगा आपको चार्ट पे। बट उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा अपना टेलीग्राम चैनल, क्योंकि हमारी जो भी इंपॉर्टेंट अपडेशंस होती हैं वो आपको पहले मिलती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे हमारा टेलीग्राम चैनल है और ये हमारा इंपॉर्टेंट टेलीग्राम चैनल है। हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है ये पब्लिक चैनल है, इसमें अभी 41,254 के आसपास मेंबर है। और अगर आपको भी इसमें ज्वाइन होना है तो आपको क्या करना है, आपको जाना है और लिखना है Chart Analysis, और Chart Analysis लिखेंगे तो ये लोगो हमारी पहचान है, इसको जाके जल्दी से आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको काफी अपडेशन मिल जाती है। जब भी किसी स्टॉक में पैटर्न बनता है उसकी फोटो क्लिक करके हम यहाँ पे पोस्ट कर देते हैं। तो पहला जो मैसेज था हमारा, अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो पहला मैसेज जो हमने किया था आज के दिन वो था निफ्टी में। तो यहाँ पे देखेंगे निफ्टी का हमारा पहला मैसेज जो था वो निफ्टी से पहले एशियन पेंट में भी किया था, टाटा एलेक्सी में भी करा था, बट मैं आ, क्या करूंगा आपको निफ्टी का चार्ट आपको दिखाना चाहूंगा। तो ये क्या है, निफ्टी का चार्ट है और निफ्टी के चार्ट में अगर आप देखेंगे तो निफ्टी ने एक अप ट्रेंड लाइन, यहाँ पे देखेंगे ये अप ट्रेंड लाइन है और अप ट्रेंड लाइन पे जब निफ्टी का रेट चला था सत्रह हजार नौ सौ छियासठ रुपए के आसपास, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 17,966 के आसपास का रेट चल रहा था, तो ही हमने बता दिया था कि निफ्टी अप ट्रेंड लाइन का, निफ्टी में अप ट्रेंड लाइन है आवरली चार्ट पे। तो बेसिकली इसका जो सपोर्ट लेवल था वो वैसे मैं आपको अभी डिटेल में चार्ट पे समझाने वाला, तो बेटर क्या करता है कि इसमें मैं आपको चार्ट पे ही लेके जाता हूं, वहीं पे आपको समझाता हूं। तो यहाँ पे मैं आपके सामने चार्ट दिखाता हूं और ये चार्ट है निफ्टी का, मैं यहाँ पे लिख देता हूं निफ्टी। और निफ्टी की फिलहाल अभी जो क्लोजिंग हुई है वो ये सत्रह हजार नौ सौ के आसपास स्पॉट मार्केट में। तो ये देखिएगा दोस्तों कि सत्रह हजार नौ सौ के आसपास, और हमने आपको बताया था सत्रह हजार नौ सौ छियासठ के आसपास की निफ्टी में फिलहाल ये क्या कर रहा है, अप ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है। फिलहाल हम क्या करेंगे, अब हम पुरानी बातें छोड़ देते हैं और नई तरीके से अगर हम देखेंगे तो निफ्टी क्या है, यहां पे ये देखिएगा ये अप ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है। ये क्या है, ये अप ट्रेंड लाइन है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों सत्रह हजार नौ सौ के आसपास निफ्टी अभी फिलहाल चल रही है, यहाँ पे क्लोजिंग करी है। तो क्या अब ये जो सपोर्ट ब्रेक हुआ है जो कि अप ट्रेंड लाइन का क्रूशियल सपोर्ट इसे हम बोल सकते हैं, तो क्या एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी या फिर यहां से फिर से एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा, उसके बारे में मैं चर्चा करना चाहता हूं। तो इस एरिया को मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं और इसी एरिया की मैं आपसे बात करना चाहूंगा। तो यहां पे इस एरिया को मैं करता हूं जूम और यहां पे देखिएगा दोस्तों इस लेवल पे ये देखिएगा कि यहाँ पे ये जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है इसका, अगर मैं बात करूंगा वो है सत्रह हजार नौ सौ बीस रुपए के आसपास का इसका क्या है सपोर्ट है, और अभी क्लोजिंग है इसकी सत्रह हजार आठ सौ अट्ठानवे रुपए के आसपास की। तो अब कल के दिन हमें किस तरीके से ट्रेड बनाना है उसके बारे में बात करेंगे। कहने को तो सपोर्ट ब्रेक हुआ है, पहले भी यहां पे भी सपोर्ट ब्रेक हुआ था बट बाउंस बैक देखने को मिला और गिरा क्यों, क्योंकि शूटिंग स्टार पैटर्न बना था। अब यहां से हमें कल के दिन किस तरीके की स्ट्रेटेजी का यूज करना है अब उसके बारे में हम बात करेंगे। तो क्या करता हूं दोस्तों, यहां पे मैं आपको समझाना पसंद करूंगा, तो बेटर रहेगा कि आप एक एक चीज ध्यान से समझिएगा। अब कल के दिन क्या हो सकता है, कल के दिन की बात करेंगे। अब मान लो सत्रह हजार आठ सौ अट्ठानवे के आसपास जो क्लोजिंग हुई है आज की, जो एक्चुअल क्लोजिंग है, तो कल के दिन अगर मार्केट कल बेरिश ओपन होता है, बेरिश ओपन होने का मतलब क्या है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि कल अगर बेरिश कैंडल यानी कि रेड कैंडल के साथ ओपन होता है तो आप क्या करिएगा, जैसे ही मार्केट थोड़ा सा नीचे जाता है तो आप क्या करिएगा, अपनी पोजीशन शॉर्ट बना सकते हैं, सेल कर सकते हैं अपनी पोजीशन, और स्टॉप लॉस रखिएगा सत्रह हजार नौ सौ बीस का। ये एसएल है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट एसएल है जिसकी मैं यहाँ पे आपसे बात कर रहा हूं। सत्रह हजार नौ सौ बीस का जो लेवल है अपने दिमाग में रख के चलिएगा। तो क्या है कि अगर मार्केट थोड़ा सा भी नीचे जाता है तो पोजीशन अपनी शॉर्ट बना के चलिएगा सत्रह हजार नौ सौ बीस के एसएल से। बहुत ईजी है दोस्तों, समझने में ज्यादा ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और अगर मान लो कल के दिन ऐसा होता है कि अगर बुलिश कैंडल के साथ ओपनिंग होती है, बुलिश कैंडल के साथ ओपनिंग होती है और वो सत्रह हजार नौ सौ बीस का जो इंपॉर्टेंट लेवल है, एक्चुअल में ये एक तरीके से मिड सेंटर है, मिड पॉइंट इसे आप कह सकते हैं कि ये जो लेवल है सत्रह नौ सौ बीस का बहुत ही क्रूशियल लेवल है। सत्रह नौ सौ बीस के ऊपर अगर जाता है बुलिश कैंडल के साथ तो यहां पे आप क्या कर सकते हैं, अपनी पोजीशन बाय में बना सकते हैं। तो ये दो लेवल है, सत्रह नौ सौ, अगर मान लो कि मार्केट बेरिश कैंडल के साथ ओपन होता है तो सेल करिएगा, अगर सत्रह नौ सौ बीस के ऊपर जाता है तो बाय करिएगा। तो ये बहुत अच्छे लेवल्स हैं, तो इस लेवल के हिसाब से काम करेंगे तो पैसा आपका जरूर बन सकता है। अब मैंने सारी चीजें हटा दी, दोबारा से आपको समझाता हूं। एक्चुअल में जो आज की, आज का लो है, अगर मैं आज के लो की बात करूं निफ्टी का, तो आज का लो जो बन चुका है वो मैं बात करूंगा दोस्तों, वो बन चुका है सत्रह हजार आठ सौ अस्सी रुपए के आसपास का। तो आ, अगर मान लो कि बेरिश कैंडल के साथ ओपन होता है और जैसे ही नीचे जाएगा और सत्रह आठ सौ अस्सी का भी लेवल ब्रेक करता है तो भी आप अपनी पोजीशन क्या कर सकते हैं, शॉर्ट में बना सकते हैं। देखिए क्या होता है कि हालांकि मैं कई बार देख रहा हूं कि मार्केट जाता है और बुलिश कैंडल के साथ फिर से एक तेजी देखने को मिल जाती है, बट ये भी देखने को मिल सकता है कि अगर मान लो कल के दिन ये, ये जो बुलिश कैंडल के बाद ये बेरिश कैंडल आपको देखने को मिलती है पहले ही पंद्रह मिनट में या फिर आधे घंटे में, तो आप क्या करिएगा, पोजीशन अपनी शॉर्ट जरूर बनाइएगा सत्रह नौ सौ बीस के एसएल से। मैं रिपीट कर रहा हूं बात को, काफी लोग बोलेंगे आप रिपीट कर रहे हैं, बट कहना चाहूंगा कि यहां से अगर गिरावट आएगी तो बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। और कल एक नया लेवल आपको बता देता हूं निफ्टी का, वो है सत्रह हजार सात सौ पचास के आसपास का, वो आपको देखने को मिल सकता है। तो मुझे लग रहा है कि ये जो लेवल है सत्रह सात सौ पचास का लेवल, मुझे लग रहा है कि कल के दिन आपको देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से जो लेवल बताया उसके अकॉर्डिंगली ट्रेड करेंगे तो पैसा आपका जरूर बन सकता है। अब बात करते हैं कि क्या आपको डायरेक्टली फ्यूचर में काम करना चाहिए या फिर आपको किस तरीके से काम करना चाहिए। तो कहना चाहूंगा आप ऑप्शन बाय करके काम कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा वो हमको कहना चाहूंगा कि अगर मान लो कि कल बेरिश कैंडल के साथ ओपन होता है तो आप एट द मनी की भी क्या कर सकते हैं, पुट खरीद सकते हैं। बट आप ये गलती मत करिएगा कि आप डायरेक्टली 17,750 की पुट खरीद ले और वो भी वीकली, तो ये तो गलती गलती से मत करिएगा। सो आप बोलेंगे कि आपने तो बोला 17,750 आएगा तो हमने उसकी पुट खरीद ली, ऐसा मत करिएगा। उससे क्या होगा कि मान लो कि थोड़ा बहुत मार्केट यहीं पे अगर कंसोलिडेट करेगा तो भी आपका जो वैल्यू है, प्रीमियम की वैल्यू बहुत जल्दी डिके हो जाएगी। तो बेटर यह है कि अगर आप ऑप्शन में काम करते हैं, ऑप्शन बाइंग करके काम करते हैं, तो एट द मनी या फिर इन द मनी में काम करिएगा, आउट ऑफ द मनी काम ना करिएगा। और फिर से कहना चाहूंगा दोस्तों, वीकली से बेटर मंथली है, मंथली एक्सपायरी पे काम करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। वैसे इसके ऊपर मैं काफी डिटेल में वीडियो बना चुका हूं, तो वो आप वीडियोस देख, देख सकते हैं कि वीकली और मंथली में ज्यादा बेटर कौन सा है। उसके ऊपर आप देखेंगे यूट्यूब पे मेरी काफी सारी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। तो अब अगर मैं बात करूं, फिर से टेलीग्राम चैनल पर लेके जाऊं, तो इसके अलावा भी काफी सारे मैसेजेस थे जो मैंने करे थे। टाटा एलेक्सी में भी एक पैटर्न बना था, तो टाटा एलेक्सी के चार्ट पे जाएंगे और यहां पे हम इसे समझेंगे। तो टाटा एलेक्सी, अब क्या है कि अब जो स्टॉक मैं आपको बता रहा हूं ये कल के दिन है, कल के दिन में इन stocks में ट्रेड करके भी आप पैसा बना सकते हैं। तो अब टाटा एलेक्सी के चार्ट पे जाएंगे और टाटा एलेक्सी भी हमने आपको रिकमेंड करा था। अब टाटा एलेक्सी में क्या है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए टाटा एलेक्सी जो है अभी बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे लग रहा है कि इसमें बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। कारण क्या है वो मैं आपको बताना चाहूंगा। कारण, सबसे बड़ा कारण यह है कि यहां पे एक पैटर्न बना है जिसको हम बोलते हैं triple top, triple top pattern है ये बहुत जबरदस्त पैटर्न है। और साथ साथ कहना चाहूंगा first top, second top, third top बना है। और यहां पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे एक इवनिंग स्टार पैटर्न आपको देखने को मिला है, इवनिंग स्टार पैटर्न जो कि कैंडलस्टिक पैटर्न है। तो यहाँ पे डबल कंफर्मेशन है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो ट्रेंड लाइन का भी ये क्या ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है, तो इसको आप बोल सकते हैं राइजिंग वेज भी बोल सकते हैं। तो काफी चीजें आपको एक ही जगह देखने को मिल रही है, ट्रिपल टॉप देखने को मिल रहा है, इवनिंग स्टार देखने को मिल रहा है, राइजिंग वेज देखने को मिल रहा है, और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जेंस भी है। तो चार, अगर आप देखें फोर कंफर्मेशन आपको देखने को मिल रही है एक ही चार्ट पैटर्न पे। और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं सिर्फ इंडिकेटर का यूज करूंगा और पैसा बना लूंगा, तो ऐसा कतई भी पॉसिबल नहीं है। वो आपको लगता है कि पैसा बन सकता है बट एक्चुअल में पैसा बनता नहीं है। तो इसलिए आपको कहना चाहूंगा price action, psychology, demand supply को सीखना काफी ज्यादा जरूरी है। तो यहां पे कैंडलस्टिक आपको बताता है कि मार्केट एक्चुअल में मार्केट की साइकोलॉजी क्या है, ट्रिपल टॉप बताता है मार्केट की साइकोलॉजी को, और साथ साथ डाइवर्जेंस बताते हैं कि एक्चुअल मार्केट में होने क्या वाला है। जब तीन चार जगह से आप कंफर्मेशन ले लेते हैं तो ही दोस्तों आपके जो ट्रेड है वो सक्सेसफुल हो पाते हैं। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि टाटा एलेक्सी में बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो और भी काफी stocks हैं, अगर मैं उनके बारे में बात करूं तो जिसमें मुझे लग रहा है कि बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, विप्रो मुझे अच्छा लग रहा था, 663 पे मैंने रिकमेंड करा था, सेल कर सकते हैं। अब विप्रो को भी मैं चार्ट थोड़ा सा दिखाना चाहूंगा कि विप्रो में भी किस तरीके से मुझे लग रहा है कि कुछ हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिल सकती है। 663 के आसपास बोला था सेल करने के लिए। रीजन क्या है कि दो तीन रीजन है इसके एक्चुअल में मैं बताना चाहूंगा। एक तो यहाँ पे बेरिश हरामी पैटर्न बना है, मैं लिख देता हूं बेरिश harami pattern in Wipro. साथ साथ आ, मुझे लग रहा है कि गिरावट देखने को मिल सकती है और कल के दिन ये 650 के आसपास, 655 के आसपास देखने को मिल सकता है। 655 का लेवल मुझे कल के दिन देखने को लग रहा है। और दूसरा क्या है कि रेजिस्टेंस के ऊपर जाके गिरा है। मैंने इसके ऊपर काफी वीडियोस बनाई है और कहना चाहूंगा कि रेजिस्टेंस के ऊपर जाके गिरा है तो भी मुझे लग रहा है कि बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। जैसे मैंने एक वीडियो बनाई थी ना सैटरडे को कि क्या हुआ था, सपोर्ट के नीचे बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न बना तो तेजी आई, और यहीं पे क्या हुआ कि रेजिस्टेंस के ऊपर बेरिश एंगल्फिंग, सो माफ कीजिएगा बेरिश हैरामी पैटर्न बना है तो भी एक गिरावट देखने को मिल सकती है। तो क्या है कि ये दो चीजें हैं ना, ये जो एनालिसिस है ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि देखिए सपोर्ट के नीचे बुलिश एंगल्फिंग बना तेजी, रेजिस्टेंस के ऊपर बेरिश हैरामी बना तो मंदी, ये भी आपको सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और ये सारी चीजें मैंने अपने ऑनलाइन कोर्स में डिटेल में समझाई है। आप मेरी वीडियो अगर आप देख रहे होंगे first time, second time, third time, तो आपको कंफ्यूजिंग लग रही होगी क्या ऐसी बातें कर रहा है यार, हमने तो नहीं सुना कि भैया रेजिस्टेंस के ऊपर कैंडलस्टिक पैटर्न किस तरीके से काम करता है, इसमें डाइवर्जेंस किस तरीके से देखना है, ये सारी चीजें ऑनलाइन कोर्स में सिखाई हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप ये सीख लेंगे तो आपकी भी एक्यूरेसी 80 से 90% की मार्केट में हो जाएगी। तो आ, मुझे इसलिए लग रहा है कि विप्रो में गिरावट देखने को मिल सकती है। साथ साथ भी और भी काफी सारे स्टॉक है जो हमने बताए थे, और इसके इससे ज्यादा stocks जो हैं वो हम अपने प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पे बताते हैं। अगर आप हमारा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल देखेंगे तो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पे काफी सारे मैसेजेस हैं जो हम बताते हैं। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए दोस्तों कितने सारे मैसेजेस हैं, यहाँ पे देखिए बहुत सारे मैसेजेस हैं दोस्तों जो हम प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पे करते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन कर लेंगे, ये अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को हम देते हैं, अगर ये चैनल अगर आप ज्वाइन कर लेंगे तो इसमें भी आपकी एक्यूरेसी 70 से 80% की होगी, क्योंकि ये जो चैनल है बेसिकली स्कैनर का काम करता है। स्कैनर क्या होता है, जब भी किसी स्टॉक में कोई पैटर्न बनता है उसकी फोटो क्लिक करके हम यहाँ पोस्ट कर देते हैं। हालांकि ये काम हमने पब्लिक चैनल पे भी करते हैं, बट 3 4 5, बट यहाँ पे आपको डेली के 15 से 20 मैसेजेस आपको मिल जाएंगे। और और दूसरी पोस्ट एनालिसिस भी होती है, मार्केट के बाद की भी एनालिसिस होती है, मार्केट स्टार्ट होने से पहले भी एनालिसिस होती है। तो हम यहाँ पे कोई टिप्स नहीं देते, बट आपको कहना चाहूंगा अगर आप इस ग्रुप का हिस्सा बनेंगे तो आपकी लर्निंग के साथ साथ आपकी अर्निंग भी बहुत अच्छे लेवल की होगी। और यकीन मानिए दोस्तों कि मैं बार बार एक चीज रिपीट करना चाहूंगा, अगर आप मार्केट में अच्छे ट्रेडर बनना चाहते हैं तो technical analysis सीखना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूंगा अगर आप भी technical analysis सीखना चाहे, ऑप्शन सीखना चाहे या फिर टेक्निकल और ऑप्शन दोनों चीजें सीखना चाहे तो आप क्या करिए, हमारी वेबसाइट पे विजिट करिए। वेबसाइट है www.chartanalysis.co.in। वहां पे जाके हमारा technical analysis का कोर्स ले सकते हैं, जिसकी फीस कितनी है, सेवन ट्रिपल नाइन, सिर्फ सात हजार नौ सौ निन्यानवे की फीस है, जिसमें 28 वीडियोस हैं, 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी सिखाई जाती है। कोर्स का कंटेंट और क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। साथ साथ कहना चाहूंगा कि ये वीडियोस आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ साथ हमारा हर संडे वेबिनार होता है, वेबिनार भी आपको मिलेगा। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, डायरेक्टली आपकी जो बात है वो मेरे से ही होगी। तो पूरा जो सपोर्ट है लाइफ टाइम के लिए मिलेगा, पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी और साथ साथ कहना चाहूंगा साल में एक बार मीटअप भी करता हूं। तो आठ हजार रुपये देके आपको technical analysis भी सीखने को मिलेगा और 70 से 80% की गारंटी, मतलब मैं आपको कहना चाहूंगा दोस्तों कि 70 टू 80% की हमारे रिसर्च की गारंटी दोस्तों मैं लेता हूं, आपकी 70 से 80% की आपकी एक्यूरेसी जरूर आएगी अगर आप कोर्स कर लेते हैं। साथ साथ हमारा ऑप्शन का कोर्स है जिसमें 59 वीडियोस है, जिसमें ग्रीक्स, ऑप्शन चेन, साथ साथ आपको कहना चाहूंगा कि आप strategy कैसे बना सकते हैं, उसके पे ऑफ्स क्या होते हैं, सारी चीजें समझाई हुई है। 15 आवर्स का कोर्स है और अगर आप चाहे तो कॉम्बो भी ले सकते हैं, टेक्निकल और ऑप्शन का कॉम्बो ले सकते हैं। टेक्निकल और ऑप्शन का कॉम्बो आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेगा, वीडियोस डाउनलोड कर सकते हैं जब मर्जी चाहे आप देखें। पहले टेक्निकल खत्म करना है फिर उसके बाद आप ऑप्शन कर सकते हैं। अब यहां पे कहना चाहूंगा दोस्तों आपको कि ये तो आप कर ही सकते हैं, साथ साथ अगर आप ब्रो, कोई ब्रोकर ढूंढ रहे हो, अच्छा ब्रोकर ढूंढ रहे हो तो दो ब्रोकर के लिंक भी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनमें भी आप डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं और उसमें भी आपको दोस्तों संडे का वेबिनार लाइफ टाइम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो आशा करूंगा आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।